कर दौज़ सासंट का is ओ इसका क्टि करने यहां पर थीज्वाण कम्पूर नेट्वर्क साइन्स का कम्पूटर साइबoss Black ता इस स्वल स्फिर्थके कंप्राइब्स क्टिंगोंत वह दॉट हो कि चलते यह पर ने इंट्रदक्शन पर तो देखिए कंप्यूटर नेटवर्ड क्या होता है एक साथ लिंक हो जाता है इन ओर तो सेर रिसोर्शेस ठीक है या किसी भी इंफरमेशन को सेर करने के लिए किसी भी मेडियम से कंप्यूटर में भी कनेक्टेट भाया एनी डेटा कम्निकेशन लिक और कॉपर वायर सोप्टिक फाइबर या कम्निकेशन सेटेलाइट या से deed Hier तो कम्नेक्ट कर देते हैं इन सेबाए के ज vaigबओ कुण्चन के नेटवर्क है और जब नेटवर्क हो जाता है तो हम लोग एक दुसरे के साथ कम्मिकेशन को share, communicate कर सकते हैं, information को share कर सकते हैं, peripherals वोगरा को use किया सकता है, ठीक है, next हमारा है, अब इसमें देखिए, types of network जो है, कितने होते हैं, तो पहला होता है हमारा land, local area network, यह पूछता है, क्या होता है, इसका full form, दूसरा होता है हमारा metropolitan area network, और तीसरा होता है हमारा wide area network, ठीक है, तो हम लोग एक एक करके one by one, हम लोग सभी को देखते हैं अबी, ठीक है, local area network का क्या-क्या features होता है, क्या-क्या इसमें use किया था, यह चीज़ देख लेता है, land is a computer network widely used for local communication, यह local communication के लिए use किया था, यानि यह fewer distance तक फायला हुआ होता है, ठीक है, जैसे यह कितने द network होता है, private group से यह रहता है, ठीक है, और क्या इसका purpose होता है, कोई भी resource का लोग share कर सकते है, exchange कर सकते हैं, इसके तरूप, ठीक है, और क्या हो सकता है, lands are different from other kinds of network by three characteristics, देखे, land क्यों different होता है, तीन characteristics से, एक तो इसका क्या होता है, size पहले सबसे छोटा होता है, land restricted in size होता है, इसको use कियाता है, जैसे campus हो गया, एक building हो गया, किसी भी office में हो गया, किसी cyber में हो गया, ठीक है, इसलिए इसको बोलाता है, worst case transmission, क्योंकि इसमें time पहले से पता होता है, सब चीज़ का time handed किया सकता है, ठीक है, और यह बहुत ही कम distance तक फैला होता है, दूसरा अमर्ज होता है Transmission Technology होता है, इसमें जो Transmission Technology का use किया आता है, single cable के through connect किया आता है, बहुत सारा all machines are attached आता है, single cable के through, इसका ت्रेडिशनल speed होता है, 10 से 100 Mbps होता है, low delay होता है, इसमें delay बहुत युक कम होता है, और बहुत युक कम error इस पर आता है, ठीक है, जिए नेंस्ट हमारा है, next है Topology, topology देखिए connection medium होता है किस तरह से हम लोग method होता है किस तरह से connect कर रहा है ठीक है तो वह होता है bus topology and ring topology इसके बाद हम लोग देखते हैं local area network का यह figure हो गया देखिए यहाँ पर connect है bus topology से और यहाँ पर connect होगे हमारा ring topology से और यह topology जब हम लोग पढ़ेंगे तो सारा इसका features होगा ठीक है तो चलता हम लोग next पर next है हमारा metropolitan area network metropolitan area network क्या होता है man is a computer network spread over city यह किसी एक छोटे मोटे सहर पर यह फैला होगा या metro city पर फैला होता है ठीक है cable television देखिए cable television रहता है एक cable घुमा रहता है बहुत लोग यूज़ करता है तो वो cable television best example होता है हमारा man का यानि metropolitan area network का the computer in man are connected using coaxial cable और fiber optics इन दोनों cable का use करके metropolitan area network में किया जा सकता है ठीक है और man also connect several lands spread over the city और man का use किया था है जैसे एक line यहां पर बन गया अभी हम लोग देखिए एक line हो गया और यह दूसरा लिन हो गया इन दोनों line को connect कर सकते हम लोग man के थूँ ठीक है next time है हमारा it is basically bigger version of land बड़ा version है land का ही और similar technology यूज़ किया था है ठीक है we distinguish man as a special category because it implements अब देखिए इसको special category में क्यों रखा गया है क्योंकि क्या क्या implement करता है यह एक protocol का use करता है या कह सकते है यह Ethernet होता है जो होता है EEE 802.8 यह होता है ठीक है distributed q deal bus होता है इसके तुरू it consists of two unit directional bus through which through which all computers are connected इसी के तुरू computer connect किया था है each bus has hand in ठीक है इसके पास in होता है और device can initiate transmission activity ठीक है एक device use होता है जो transmission का co-activate करता है ठीक है a key aspect of man is that there is a broadcast medium to which all computer are attached जैसे computer अभी बात हो रहा है पर television network का ठीक है उसमें क्या होता है broadcast होता है जैसे एक जगह से broadcast कर दिया गया multiple user connect है उससे और वो चीज information को get कर रहे है ठीक है तो यह broadcast network इससे बनाया हो सकता है नेक्स्ट यह जो है इसका metropolitan area का यह figure है यह कहां पर फैला हुए spread over a city जैसे मानली जी यह कोई देली हो गया पटना हो गया ठीक है लकनाव कानपूर कहीं भी हो गया एक पुरे दिल में रहेगा अगर मानली जी यह चोटा सा लाइन है यह चोटा सा लाइन है तो सारा लाइन क कनेक्ट कर सकते हैं हम लोग metropolitan area network से और किस medium से यूज़ करेंगे किस कौन से topology यूज़ करेंगे या तो हम लोग bus topology star या ring या mess topology कौन से topology यूज़ करेंगे यह topology वाले next lesson में हम लोग देख लेंगे ठीक है चलते हम लोग अभी wide area network पे अब देखिए wide area network क्या होता है यह सबसे कम distance में फैला था उससे जादा हमारा पूरे एक साहर में जो फैला हुआ था वो क्या था पूरे साहर में जो फैला था वो एक metropolitan था और यह हमारा होता है wide area network तो इसमें है when is a network that connects computer over long distance like cities, countries, continent और worldwide ठीक है यह कहीं पर भी फैला हुआ हो सकता है या तो cities में, country में या किसी त्यार किया सकता है when uses telephone line देखिए इसको telephone line के थुरू भी कर सकते है satellite link के कर सकते है radio link के थुरू यह connect होता है क्योंकि पूरे world में wire के ज़री यह connect नहीं किया सकता है ठीक है तो satellite वगरा के ज़री यह किया आता है they need to be they need to be able to connect any number of computers at any number of site at any time ठीक है इसका हम लोग यूज कर सक सकते हैं कितना भी computer को किसी भी जगह पर किसी भी समय connect करने के लिए ठीक है इंटरनेट इसका common example होता है जैसे इंटरनेट पर एक नेटवर्क है ना यह इंटरनेक को हम लोग क्या करता है network of networks है मतलब बहुत सारे network का यह father है ठीक है तो एक वैन का यह example होता है हमारा internet ठीक है यह होता है हमारा वायन देख यह पूरा continent पूरे वर्ल में यह फैला हुआ है तो यह होता है wide area network ठीक है तो इस सेसर में इतना ही राइन देखना था कि नेटवर्क होता क्या और इसके types कितने होता है यह basic हमारे types होते हैं next में हम लोग जितने network device बगरा होते हैं जैसे repeater हो गय हर एक protocol के बारे में हम लोग study करेंगे वीडियो अगर अच्छा लगा था प्लीज वीडियो को like कर दीजिए लोगों में share कर दीजिए जितने भी तयारी कर रहा है exam का ठीक है state का exam का और channel को subscribe कर दीजिए और अगर PDF इसका चाहिए तो PDF का link आप लोग download कर सकते हैं PDF का link दिया रहेगा description box में ठीक है आप telegram download करेंगे वहाँ पर channel को search कर सकते है boost up 2020 and you can download your PDF ठीक है तो मिलते हैं next lecture में तब तक के लिए bye bye